दोस्तो जब भी हम अपने घर में electrical work करवाते हैं तो वैसे तो हमारी electrical drawing में सब mention होता है कि हमारी wiring, conduits, switches, sockets और lighting के point की height क्या रखनी है पर आपके पास drawing हो नहीं हो आपको electrical work में सभी different switchboard और points की standard height का पता वैसे भी होना चाहिए तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि आपके किस room में किस जगह आपके switch या socket की height कितनी रहेगी या रहनी चाहिए तो जानने के लिए वीडियो में बने रहेगा important जानकारी है अगर आप अपने घर में electrical work करवाने वाले हैं या करवाने जा रहे हैं और ऐसे में आप हमारी ये electrical work tip की पिछली वीडियो भी जरूर देखिएगा आपके बहुत काम आएगी तो चलिए friends आज की वीडियो सुरू करते हैं दोस्तो यहां मैं आपको सभी height bottom floor यानि के finished floor level से बताऊँगा finished floor level आपका tile या flooring का top surface होता है दूसरा यहां मैं आपको सभी height feet mm और inch इन तीनों में बताऊँगा ताकि हर कोई समझ पाए जो जैसे समझता है तो चलिए देखते हैं नंबर वन सबसे पहले आपको सभी room में switchboard की जो height है वे 4 feet रखनी है यानि के 1200 mm और inch में बात करे तो 48 inch इससे कम आपके switchboard की height नहीं होनी चाहिए सेकिंड जो आपके bedroom में bed के पास light का switchboard रहेगा उसकी height finished floor level से धाई feet ही रखे ताकि आप आराम से बिना bed से उठे light on या off कर पाए mm में बात करें तो सड़े 700 mm रखनी है और inch में 30 inch बैड के पास एक board देना जरूरी होता है phone charging और light वगएरा के लिए थर्ड आपके AC का जो point रहेगा वह finished floor level से कम से कम सड़े 6 feet पर रहेगा यानि के 2000 mm और 78 inch पर फोर्थ आपके TV का जो ये switch है इसकी height जनरली 3 से सड़े 3 feet तक रखी जाती है finished floor level से यानि के 900 से 1050 mm तक और 36 से 42 inch तक फिफ्थ आपकी जो tube light की height रहेगी finished floor level से वो सड़े 6 से 7 feet तक रहेगी यानि के 1950 mm से 2100 mm तक और 78 से 84 inch तक बाकी ये डिपेंड करता है आपकी ceiling height पर नमबर 6 जो आपका power board रहेगा भारी electrical उपकरन चलाने के लिए उसकी height floor level से 2 feet रखनी है यानि के 600 mm और 24 inch नमबर 7 टेलिफोन point की height आपकी 3 feet होनी चाहिए यानि के 900 mm और 36 inch नमबर 8 अब आपका जो bathroom में geezer का point रहेगा उसकी height एक तो 6 से 7 feet यानि के 1800 से 2100 mm और 32 से 84 inch तक रखनी है दूसरी बात geezer का point देते हुए ये ध्यान रखे कि ये point आपका आपके sower से हट कर हो और sower के सामने वाली दिवार पर तो बिल्कुल भी ना हो नहीं तो उस पर पानी गिरेगा तो इस बात का भी आपको geezer point देते हुए ध्यान रखना है नमबर 9 आपका जो कीचन में आरो या एक्वागार वाटर प्यूरिफार का point रहेगा उसकी height आप अपनी comfort के हिसाब से 1.5 से 6 feet तक रख सकते हैं यानि के सड़े 400 से 1800 mm और 48 से 72 inch तक इसकी height टोटली आपकी kitchen space पर depend करती है नमबर 10 आपका जो freeze का point रहेगा उसकी height 5 से 6 feet पर रखे यानि के 1500 से 1800 mm तक और 60 से 32 inch तक नेक्स्ट जो आपकी dressing table की light होती है उसकी height कम से कम 6 feet होनी चाहिए यानि के 1800 mm और 32 inch तक नमबर 12 आपकी जो ceiling fan की height होती है वो finish floor level से 8 foot 8 inch से कम नहीं होनी चाहिए यानि के 26 mm से कम नमबर 13 है doorbell जो घर के बार doorbell का switch दिया जाता है इसकी height आपको 4 feet से कम नहीं रखनी चाहिए यानि के 1200 mm और 48 inch से कम यानि के छोटे बच्चों का हाथ इस पर आसानी से पहुँचना नहीं चाहिए नमबर 14 है आपके doorbell का speaker जो आप घर के अंदर लगाओगे यह doorbell speaker आपको कम से कम 7 feet तक की height पर रखना है यानि के 2100 mm और 84 inch तक लाश्ट है आपका distribution board जिससे पूरे घर में electricity distribute की जाती है इसकी height आपकी 6-7 feet के बीच में होनी चाहिए यानि के 1800-2100 mm और 84 inch तक तो इन सभी different switchboard की height का आपको अपने घर में electrical work करवाते हुए जरूर ध्यान रखना है तो I hope के दिगर जानकारी आप लोगों के लिए useful रहेगी और आप लोगों के कुछ काम आईगी अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो का ज्यादा से जदा like और share करना नहीं भूलिएगा आप हमारे channel माई engineering support को भी जरूर सबस्क्राइब करें अगर आप house construction related videos देखना पसंद करते हैं ओके फ्रेंड्स तो वीडियो में यहां तक बने रहने के लिए आप लोगों बहुत बहुत धन्यवाद गाईज तो see you in the next video lecture गाईज thanks for watching and have a nice day